हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं एक Multistarer कॉमिक विशेषांक, Ek Se Badhkar एक का दूसरा भाग। एंबुलेंस को क्यों रोक रहे हो? उसमें गंभीर रूप से बीमार लोग हो सकते हैं। तुम में और मुझमें यही फर्क है, तुम वही देख रहे होते हो जो तुम्हें दिखाई दे रहा होता है। स्कैन मोड, मैं वो भी देख रहा होता हूँ जो दिखाई नहीं दे रहा होता और आसानी से दिखाई देता भी नहीं। Inspector steel, Inspector steel की आंखों के स्थान पर कैमरे हैं। Inspector steel, ये लोग बस दुर्घटना में घायल हुए हैं, इनका हॉस्पिटल पहुंचना जरूरी है, इनका सिर्फ जेल पहुंचना जरूरी है। ओह, सीट के नीचे हथियार रखे थे, तो फिर इसका मतलब ये लोग घायल होने का सिर्फ अभिनय कर रहे थे। ये लोग शायद मुर्गे या बकरे का खून लगाकर अपने आप को घायल शो कर रहे थे। वास्तव में ये लोग गुंडे मवाली ही है, जिन्होंने मेट्रो में घमासान मचा रहे सुपर हीरोज के हमले से बचने और भागने के लिए ये रास्ता चुना। अभी तक तो सिर्फ घायल होने का ही नाटक कर रहे थे, अब ये सचमुच घायल होंगे। क्यों रे, Inspector steel का साढ़े चार सौ किलो का गुस्सा पचा पाएगा या नहीं? हमें जाने दो, हमने Super Indian को किडनैप नहीं किया। हो वाऊ, परमाणु Tiranga और Inspector steel in live action. ओहो, तो एम्बुलेंस में भी बदमाश थे। सर, यहाँ पर Inspector steel भी है, परमाणु और Tiranga भी। ये लोग अपनी आंखों के सामने आपके सुपर हीरो विरोधी कंसेप्ट की धज्जियां उड़ा रहे हैं। नोट, इंस्पेक्टर कान खजूरे मेट्रो सिटी में सुपर हीरो कंसेप्ट के एकदम खिलाफ है। इस बारे में आपका क्या कहना है? मेट्रो में एक के बाद एक चले आ रहे सुपर नायकों को रोकने के लिए आप क्या कदम उठाएंगे? कहिए, कहिए, कुछ तो कहिए। मेट्रो में फैली किसी भी अव्यवस्था की जिम्मेदार मेट्रो फास्ट पुलिस एमएफपी है। इस अव्यवस्था को रोकना उसी की जिम्मेदारी है। हाँ, ये सच है कि एमएफपी सुपर हीरो विरोधी है, क्योंकि खुद उसमें सुपर हीरो वाली विशेषताएं विकसित की गई हैं। एमएफपी को कमज़ोर मत समझना। इस यंत्र कम्युनिकेटर के जरिए मैं अपनी साइबर क्रैब यूनिट को मैसेज भेज चुका हूँ। अभी तुम अपनी आंखों से देखना उसका कमाल। लो, संभालो अपनी धड़कनें, आ गई मेट्रो की cyber crab unit. It's so exciting, nice and joint. Oh no, what the hell is this? लोहे का केकड़ा। ये केकड़ा क्या हरियाणा के खेकड़ा से आया है? ओह my God, अभी तक मैं यही सोच रहा था कि हाईटेक मेट्रो सिटी में आखिर हाईटेक क्या है।
ओह, इसका एक पिंसर मुझे जकड़ने के लिए मुझ पर झपट रहा है। शूश, क्रश। Inspector steel सावधान, अब अपनी 450 किलो स्टील की बॉडी के धोखे में मत रहना, ये काट डालेगा तुम्हें भी। गुंडा फौज के छक्के छूटने वाले थे। शूश शूश शूश। उफ, ये कैसे फायर कर रहा है हम पर? ये फायर हमारी आंखों के सामने आकर फट रहे हैं। इसके फटने से कोई धूल उड़ रही है। ये आंखों में भयानक चरचराहट पैदा कर रही है। ये ये पीपर फायर है, पीपर बुलेट। ये क्रैब यूनिट तो वाकई सुपर हीरो की तरह शक्तिशाली है। इसको भी अपनी थीसिस में शामिल करती हूँ। इंस्पेक्टर कान खजूरे, यदि इसने मुझ पर किसी तरह का हमला किया तो मैं भी हमले का जवाब दूंगा। इसे मेरी चेतावनी समझना। यदि तुम कानूनी रूप से मेट्रो सिटी में आए होते तो मैं यहाँ तुम्हारा स्वागत करता, मगर तुमने बताया कि Super Indian की खोज के लिए तुम कुछ दिनों की छुट्टियां लेकर यहाँ पर आए हो, यानी इस वक्त तुम ड्यूटी पर नहीं हो। यहाँ तुम सबकी हरकतें गैर कानूनी है। या तो तुरंत मेट्रो सिटी छोड़कर चले जाओ, वरना सजा भुगतने के लिए तैयार रहो। जिस काम के लिए आए हैं उसे तो पूरा करके ही जाएंगे। क्रैब यूनिट की बॉडी को परमाणु विरोधी बनाया गया है। Target set. और अब इसकी ऑटोमेटिक यूनिट तुम्हें तुम्हारे हमले का हाईटेक जवाब देगी। हाईटेक जवाब? Attacking action. ओह, ये क्या चिपका? स्पार्क। परमाणु, ये ग्लोबल बम है। ग्लोबल बम? बचने के लिए सिर्फ तुम्हारे पास दो मिनट है। ग्लोबल बम ग्लोबल टावर्स के साथ काम करता है। जिस तरह मोबाइल फ़ोन के जरिए जगह जगह टावर्स लगा जाते हैं और टावर की रेंज से दूर होने पर फ़ोन नेटवर्क टूट जाता है, जिससे बातचीत नहीं हो पाती। ठीक उसी प्रकार ग्लोबल बम टावर्स की रेंज में होने पर ही फटता है। यदि तुम इन दो मिनटों में मेट्रो में जगह जगह लगे टावर्स की रेंज से दूर चले जाओ तो बच जाओगे, वरना ये बम तुम्हारी मौत का कारण बन सकता है। सोच लो, तीस सेकंड तुम गंवा चुके हो। ग्लोबल बम? ये तो बुरी तरह चिपका है। Tiranga, Inspector steel, यदि तुम लोग चाहो तो अपने मित्र की मदद कर सकते हो, उसको मेट्रो की हद से बाहर ले जाकर या जाने की सलाह देकर। लो, परमाणु तो खुद ही चला गया, अब तुम्हारी बारी है। Inspector steel बचो। ओहो, वो तुम्हारी तरफ भी अपना दूसरा पंजा बढ़ा रहा है। ओहो, ये तुम्हारे जरिए मुझे पीट रहा है।
इसने मुझे भी जकड़ लिया है। Inspector steel की उंगली के इशारे पर उसकी कलाई से बाहर आ गई। मेगागन, क्लिक, इससे मेरी मेगागन निपटेगी। कड़र, कोशिश बेकार है, इस पर परमाणु बम की शक्ति का भी असर नहीं होगा स्टील। ये Tiranga की हड्डियां और स्टील की बॉडी के परखच्चे उड़ा देगा। मेरी पावरफुल ठोकर इसका जबड़ा तोड़ देगी। धाड़, इसका पंजा वाकई पावरफुल है। स्क्रीश, ओहो, इसका पंजा अचानक टूट रहा है। ये करिश्मा परमाणु का है। उसने परमाणु किरणों की भीषण गर्मी से इसके पिंसर के एक भाग को क्षतिग्रस्त कर दिया है। परमाणु, तुम जिंदा हो? हाँ, माचिस के डिब्बे जैसा वो बम मेरी परमाणु ड्रेस के एक छोटे से हिस्से पर चिपका हुआ था। मैं उस हिस्से को फाड़ने पर मजबूर हो गया था। बम फटा तो सही, मगर समुद्र में जाकर। परमाणु, मैं तो इस लोहे के दैत्य से बच गया, मगर स्टील कैसे बचेगा? मैं उसे बचाऊंगा। वो मैं जो भी था पावरफुल था। मैं कौन? कड़र कड़क क्रंच। ओह नो, इसका तो बेड़ा गर्क हो गया। तुम मैकेनिक, मशीनों का खिलाड़ी? हाँ मैं। तुम्हारी और मेरी दुश्मनी राजनगर में है Inspector steel. यहाँ तुम भी उसी मकसद से आए हो जिस मकसद से मैं आया हूँ, यानी भतीजे Super Indian की खोज। और मैं नहीं चाहता कि Super Indian की खोज में जुटा एक भी व्यक्ति किसी मुसीबत में पड़े। इसीलिए मैंने आफत की जड़ बने इस रोबोटिक क्रैब यूनिट के सारे अंजर पंजर ही ढीले कर डाले। हाँ, किसी भी मशीन को पलक झपकते ही खोल डालना और किसी को भी फिर से तैयार कर डालने में तुम्हें महारत हासिल है। किसी भी मशीन को कितना भी सील्ड यूनिट बना लो, मगर उसमें रिपेयरिंग की गुंजाइश के लिए उसको खोलने की संभावनाएं जरूर रखी जाती है, और उस मशीन की वही संभावना मेरे लिए उसकी कमज़ोर नस होती है। इंस्पेक्टर कान खजूरे, मैं जिस काम के लिए जीप से बाहर निकला था वो पूरा हो गया। अब तुम यहाँ कानूनी कार्यवाही के लिए रुको। मेरा हेलीकॉप्टर मेरी विशेष कार लेकर आ गया है। मैं चला अपने रास्ते, Super Indian को अपने तरीके से खोजने। और मैं भी, मैं तो तुम लोगों को मुसीबत में देखकर रुक गया था, अब मैं भी चला भतीजे की खोज में। इंस्पेक्टर साहब, कुछ कीजिए, सब लोग आपकी आंखों के सामने ही निकले जा रहे हैं। Inspector steel की निगाहों से बचकर नहीं निकल सकता था मैकेनिक। Inspector steel, मेरा रास्ता क्यों रोक रहे हो? इस वक्त मैं हर उस आदमी का रास्ता रोकने को मजबूर हूँ जिस पर मुझे Super Indian के अपहरण का हल्का सा भी संदेह है।
तो तुम मुझ पर संदेह कर रहे हो? हाँ, पिछले दिनों मैंने अखबारों में Super Indian के हाथों तुम्हें मिली शिकस्त के बारे में पढ़ा था। भले ही तुम Super Indian के विलन चाचा ही सही, मगर तुम विलन भी तो हो। और एक खलनायक कभी अपनी हार को नहीं भूलता। हारे हुए खलनायक चोट खाए सांप की तरह होते हैं, जो कभी भी डस सकते हैं। मैकेनिक, तेरी यहाँ मौजूदगी का कारण Super Indian से बदला लेना भी हो सकता है। तू मुझे कैसे कंफर्म करेगा कि तूने Super Indian को किडनैप नहीं किया? और यदि तूने मुझे सेटिस्फाई नहीं किया तो तू मुसीबत में पड़ेगा। मैं कोई हनुमान तो हूं नहीं Inspector steel, जो Super Indian के प्रति अपनी मोहब्बत दिखाने के लिए तुझे अपना सीना चीर कर दिखाऊंगा। अगर तुझे मेरी नीयत पर शक है तो तू मुझे रोक ले। मुझे तुझसे ऐसे ही जवाब की अपेक्षा थी मैकेनिक। उफ, ये मेरे बाजू का क्या हुआ? मैंने जो फ्लूइड स्प्रे फेंका था उसमें माइक्रो बॉल बियरिंग भरे थे, जो तेरे हाथ के जोड़ में चले गए हैं और अब उसकी मूवमेंट को जाम कर रहे हैं। अब उसकी सफाई किए बिना तू अपने इस हाथ को नहीं हिला पाएगा। उफ, ओह, इस एयर गन के प्रेशर बम से तू सिर्फ हिलकर रह गया Inspector steel, जबकि कोई आम आदमी होता तो कम से कम 20-25 गज दूर जाकर गिरता। पिक पिक, मैं इस गन की क्षमता बढ़ाता हूँ। अब ये प्रेशर बम तुझे उठाकर फेंक देगा। ये उससे भी पावरफुल ब्लास्ट है स्टील। प्रॉम ब्लैंक, उफ, इसके कई प्रहार तेरे स्टील के शरीर को पुर्जा पुर्जा करके रख देंगे और बचने की कोशिश करेगा तो ये प्रेशर बम जहां टकराएंगे वहां तबाही मचा देंगे। अब सोचना तुझे है स्टील कि तुझे मेरे फायरों से बचना है या उनको अपने शरीरों पर झेलना है। बूम। भतीजे की मेट्रो सिटी का नुकसान नहीं होने दूंगा मैकेनिक। तेरे बूम फायरों को अपने छाती पर ही झेलूंगा और अब तू मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। हा हा हा, अब मैं प्रेशर को और बढ़ाने जा रहा हूँ। बूम। हैं? इतने पावरफुल धक्के से तो तुझे कम से कम पचास फुट दूर जाकर गिरना चाहिए था। तू और कोशिश कर, क्योंकि गन अभी तेरे हाथ में ही है। बूम भाम। अब मैं तेरे इतने पास आ गया हूं मैकेनिक कि मेरे 400 किलो के घुसे तुझे आसानी से धो सकते हैं। तू बच कैसे रहा है? यह सच है कि एयर प्रेशर में Prachanda ताकत होती है, वो किसी के भी कदम जमीन से उखाड़ सकता है।
मगर एयर का एक सिद्धांत होता है कि यदि एयर के रास्ते में कोई ऐसा व्यवधान खड़ा कर दिया जाए जिससे एयर प्रेशर सीधे उससे जाकर ना टकराए, बल्कि टकराता हुआ निकल जाए, जैसे कोई बल्लेबाज डेढ़ सौ किलोमीटर की रफ्तार से आती बॉल को स्क्वायर कट लगाता है तो वो कट करती हुई निकल जाती है। इससे प्रेशर की शक्ति पिचहत्तर प्रतिशत कम हो जाती है और फिर वो उतनी घातक नहीं रहती। मेरा स्टील का शरीर तेरी इस प्रेशर गन के प्रेशर फायर को स्क्वायर कट लगाने में सक्षम है, मगर तेरा कितना सक्षम है ये अब पता चल जाएगा। मैंने तुझे इस फायर से बचने की टेक्निक बता दी है मैकेनिक, यदि तू नहीं बच सकता तो तेरा बहुत बुरा हाल होगा। बूम, उफ। फिर जब Inspector steel वहां पहुंचा जहां उसने मैकेनिक को पहुंचा दिया था, इतने जबरदस्त प्रहार के बाद भी ढीठ कमबख्त यहां से निकलने में सफल हो गया। अब सबसे पहले मुझे अपने जाम आर्म की मूवमेंट को फ्री करना होगा। इंस्पेक्टर कान खजूरे घटनास्थल पर पहुंचा जरूर था, मगर अब वहां ना तो Inspector steel मौजूद था और ना ही मैकेनिक। क्या मैं उन लोगों के उत्पात व हंगामे को रोकने के लिए कुछ भी नहीं कर सकता? मुझे अपनी क्षमता को सिद्ध करना होगा। अपने प्यार को सिद्ध करने के लिए मीठी की तो सिर्फ वो तड़प और बेचैनी ही काफ़ी थी। तुम कहाँ हो सुपी? Super Indian के गायब होने से मचे हंगामे में सुपर हीरोज के बाद अब सुपर विलेन भी शामिल। मैं तुम्हारे किसी अहित की आशंका तक के बारे में सोच नहीं सकती थी, लेकिन तुम्हारी शहर में नामौजूदगी मुझे खल रही है। I really miss you super Indian. Metro में Super Indian को मिस करने वालों की संख्या बढ़ती जा रही थी। भांजा तू? एंथोनी, तेरी मेट्रो में मौजूदगी की खबर सुनकर तो मैं अचरज में ही पड़ गया था। फिर जब मैंने पढ़ा कि तूने थाने पर हमला करके हिस्ट्री शीटर्स की फाइलें उड़ा ली है, तो मैं समझ गया कि तू क्या करने जा रहा है। तेरा ये आइडिया वाकई ब्रिलियंट है। देख मुर्दे, हम दोनों पक्के दुश्मन हैं, मगर अपने क्षेत्र रूपनगर में। यहाँ तेरी मेरी लड़ाई की कोई वजह नहीं है। यहाँ तेरी मेरी मौजूदगी की सिर्फ और सिर्फ एक ही वजह है, भतीजे Super Indian की खोज। चल फाइलें मिल बांट लेते हैं, कुछ से तू पता लगा, कुछ से मैं लगाता हूँ। तू अपराधी है भांजा, मैं तेरे साथ अपनी मेहनत शेयर नहीं करूंगा। चल दफा हो जा यहां से। धाड़, उफ।
भांजा के साथ जब भी कोई ऐसी हरकत करता है तो वो उसको चंदा मामा की एक पोयम जरूर सुनाता है। मुर्दे, अब तू सुनेगा। चंदा ओ चंदा, चंदा ओ चंदा, किसने चुराई तेरी मेरी निंदिया, जागे सारी रहना तेरे मेरे नैना। पहले कंस मामा आए, भगवान कृष्ण के हाथों वध कर दिए गए। फिर शकुनी मामा आए, उन्होंने भी खूब लगाई बुझाई की और चले गए। धाड़, ये मामे ज़्यादा टिकाऊ नहीं थे एंथोनी। पर मेरे प्यारे चंदा मामा तब भी थे और अब भी हैं। वो बहुत ताकत वाले हैं, इसीलिए मैं उनसे प्यार करता हूँ। उन्होंने मुझसे खुश होकर मुझे बहुत सी ताकतें दी हैं। ये ताकतें मुझे सुपरमैन, बैटमैन या ही मैन से भी ज़्यादा पावरफुल बना देती हैं। इसीलिए सब मुझसे डरते हैं। मैं जिससे कुट्टी हो जाता हूँ उसकी छुट्टी हो जाती है। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक comics जारी है अगले भाग में भी। बने रहिए हमारे साथ इस comics के अंतिम रोमांच तक। मिलते हैं इसी comics के अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।